बार नवेका वो कालिख जो राम भक्तों ने पूरे देश से आकर आयोध्या में बिद्वन्स कर दिया था लेकिन राम मंदिर बनने के उपरांत ये जो कालिख आयोध्या वासियों के मस्तक पर लगा है ये सायद हजारो हजार बरस तक ना दोस्तो और ये जीवन भर हिंदू आयोध्या का हिंदू अपने मस्तक पर लेकर घुमेगा और नमक हराम की तरह देखा जाएगा किसे दिर राम मंदिर को बनवाया उसी को आयोध्या वासियों ने हरा देने का काम किया है ये संपूर्ड ओयोध्या के लिए संपूर्ण भारत के हिंदूों के लिए और संपूर्ड बिस्वमें पहले हिंदूऑों के लिए इससे ज्यादा दुक की बात कुछ नहीं हो सकती है कि जिस जिन मानिये प्रधान मंत्री मोधी जी ने योगी जी ने जिस आयोध्या में आते ते तो लगता था कि आसपास कि इनी सीट के विधायक और सामसद है ऐसा कभी लगा ही नहीं कि वो प्रधान मंत्री है और उसके बाद भी उनको हरा देने का काम किया है यह कालिक हजारो बरसों तक चलने वाली है और इसे आयोध्या वासिक कभी खातम नहीं कर सकते हैं यह बहुत दुकत है और इसको कहपाना कि आयोध्या में क्यों आयोध्या वालों ने भारतिया जंता पार्टी को हरा दिया और उनको कैसे हरा दिया जो 90 कि 10 की वो साम जब लगों की संक्या में राम बक्तो को साजू संतों को यह घोलियों से बून दिया यह वर उनको जिता ढिया यह बहुत दुकह इसको कहपाना मैं पिछले दो दिन से मुझे न भूञ़न किया जा रहा है मुझे नीद आ रही है मैं बता नहीं पा रहा हूं कि कितना कश्ठ है और यह मुझे एक मात्र मुझे नहीं है बलकि पूरे देश में हिंदू को है और इसको सूच कर कि अयोगतिया में लोगों ने भगमान राम को जो लेकर चलने वाली पाटी है उसको हरा दिया और भगमान कि भगतों का निर्ममता पूरपद संघार करने वाले रामनों को यहां से जिता दिया अयोधिया को कभी पूरा भारत साहिद पूरे सनातन में जो हिंदू है पूरे विष्व में सनातनी हिंदू है वो साहिद माफ नहीं कर पाएंगे यह बहुत दुखद है बहुत छاتड़ा के मस्तथ लगा था जो नहीं कहीं कहीं कर लग गया था जिए भगवान रां को बनभास दिला दिया जिन्होंने माता सीथा को बनभास दे दिया यह वह अमर कालिक है यह वह अघड़ कालिक है जो जब तक राम मंदिर रहेंगा तब तक ये कालिक हिन्दू她 में impressed पर रहेगा कि जनों ने भाब्य दिब्यराम मंदिर बर्माने काम किया 500 ब्रसों के कालिक को विधुथू कर दिया उनी को इनौने हरा दिया चंद निजी स्वार्थ कहीं लग गए होंगे, चंद रुपए दिख गए होंगे, जिन्होंने यह कहा कि संबिधान बदल देगी भारते जंता पार्टी, जिस संबिधान की बदलत हमारे प्रभुस्री राम लला भाबे रूप से विराजमान हुए, कुछ जुम्लेवाज पा और क्या होगा, संबिधान बदलने की किसी में चंता नहीं है। जिनको प्रत्यासी बनाए, वो दलितों के नाम पर कुछ जातीबाद के नाम पर कुछ वोट ले लिए। और कुछ तमाम कारण रहा, एक बार जो है तो भाजपा के राश्टी अध्यक्ष ने कह दिया था कि आरे एसेस की जरूरत अटल जी के समय थी, अब हम बहुत हैं, तो हिंदू संगठनों को पेक्षा भी इसमें कारण रहा, और दूसरा एक जो बड़ा कारण था, आयोध्या किसी ठारने का, तो चीन और पाकिस्तान के एजेंट भी यहां लगे थे हराने के लिए, क्योंकि वो देख रहे थे कि भारती जनता पार्टी जो है, उसका ज जो है, यहां पैसा भी काफी पाटे हैं, तो वो दलितों को और OBC को जो है, तो समझाने में और खरीदने में कामयाब रहे, हलाकि हम लोग शर्मिंदा हैं, और जो राम भक्तों के उपर गोली चलाया, उसका प्रत्यासी जीत गया, जिसने राम मंदिर बनाया, उसका प्रत् हैं, तो दुखद रहा, और यह कमी जल्दी पूरी भी होगी, यह जो द्यावासी दोगले है, जब भगवार राम के नहीं हुए, तो यह किसी के नहीं हो सकते, जब माता सीता पे लांचल लगा दिये यह लोग, तो यह जो माता सीता पे लांचल लगाए, उन्होंने भगवार राम गए थे लंका पे चडाई करने के लिए उस समय भी अजुद्यावासियों को लेके भगवार नहीं गए थे उनको मालूम था कि अगर अजुद्यावासि को लेके जाएंगे तो वास्तों में धोका कर देंगे ये रावन से समझोता कर लेंगे इसलिए वो लेके नहीं गए इसलिए ये अयोद्यावासी पे कभी विश्वास मत करना जो राम को लाए थे अब उनको लाए थे लाएंगे यही नारा अयोद्यावासी पहले कर रही थी अब कहा गया वो नारा अब कहा गया जो राम को लाए थे तुम लोगों ने ठुकरा दि उसको दुनिया ठुकराती है अगर राम को अध्यावासियों ने ठुकराया है तो राम भी उनको ठुकराएंगे यह वह अवस्त बविस्वाडिये जन्तों का